हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा mysql course से रिलेटेड 14 tutorial है और इस कोर्स में आप SQL के is null और is not null नाम के दो ऑपरेटर सीखने वाले हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास एक डमी स्टूडेंट का डाटा है और यहाँ पर एक मिस्टेकनली यहाँ पर एक एंट्री मिसिंग है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एज जो है वो नहीं आई है, तो यहाँ पर एक्चुअल में नल वैल्यू स्टोर हो चुकी है। तो ऐसा कई बार होता है कि अगर हमने टेबल बनाते समय जो कॉलम है उसको is null नाम की कांस्टेंट नहीं दिया तो डाटा एंट्री करने वाला गलती से वहां पर कोई वैल्यू मिस भी कर जाता है। तो देखिए, जैसे यहाँ पर मिस हुई है वैल्यू। अब हम करना क्या चाहते हैं, हम ऐसे स्टूडेंट का रिकॉर्ड निकालना चाहते हैं जिसकी एज जो है वो नल है, कुछ इस तरीके से। यहाँ देखिए, यहाँ पर हमारे पास डाटा आ चुका है जिसमें एज जो है वो नल है। तो इस तरह का अगर हम SQL की कमांड से डाटा निकालना चाहते हैं तो वहां पर हम यूज करते हैं अपना is operator. यहाँ देखिए, हम पहले लिखेंगे वेयर, फिर कॉलम का नेम और उसके बाद यहाँ पे हम ऑपरेटर लगाएंगे is null. तो जहां जहां पर भी एज जो उनसा भी हमने कॉलम दिया होगा वहां पर अगर नल वैल्यू है तो उसका रिकॉर्ड निकाल के ले आएगा ये। आइए अब देखते हैं कि is null operator को हम सिलेक्ट कमांड के साथ कैसे लिख सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर सिंटेक्स है is null का। यहाँ पर सबसे पहले आप लिखेंगे सिलेक्ट, फिर आ जाएंगे कॉलम्स के नेम जिनका आप डाटा देखना चाहते हैं। यहाँ पे आप स्टार भी लगा सकते हैं अगर आप सारे कॉलम्स का डाटा देखना चाहते हैं। उसके बाद आपको लिखना है फ्रॉम, फिर टेबल का नेम और यहाँ पे आ जाएगा वेयर। वेयर के बाद यहाँ पे हम लगाएंगे अपनी कंडीशन। सबसे पहले कॉलम जिसके अंदर हम चेक करना चाहते हैं नल वैल्यू है कि नहीं, और उसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे is null. तो जो ये कमांड है ये हमारे को सारे नल वैल्यूज का रिकॉर्ड निकाल के दे देगी। और अगर हम ऐसा रिकॉर्ड निकालना चाहते हैं जहाँ पे वैल्यू नल नहीं है तो उसके लिए भी हम यूज कर सकते हैं is not null. तो जस्ट आपको बस यहीं पर चेंज करना है, यहाँ पे आपको लिखना है is not null. तो ये कमांड आपको सिर्फ उन्हीं रिकॉर्ड्स का डाटा निकाल के देगी जहां पे वैल्यू नल नहीं है। तो आइए अब शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि हम is null operator को कैसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर MySQL के अंदर काम करने के लिए सबसे पहला जो हमारा स्टेप होगा वो है कि एग्जाम सर्वर को ऑन करना है और उसके कंट्रोल पैनल को ओपन करके यहाँ पे अपाची और MySQL को ऑन कर लेना है। उसके बाद हम अपना सॉफ्टवेयर ओपन करेंगे MySQL workbench. यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने अपना सॉफ्टवेयर ओपन कर लिया MySQL workbench. अब यहाँ पे जाके सबसे पहले मेरे को अपने कनेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ देखिए, यहाँ पर मेरे सामने SQL editor open हो चुका है और यहाँ पर मैंने एक टेबल बनाया हुआ है पर्सन नाम से, तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मेरे पास एक रिकॉर्ड आ रहा है जिसमें 3 कॉलम है, आईडी, नेम और बर्थ डेट। यहाँ पर नीचे के जो दो रोज हैं, मतलब कि दो डाटा है रमन नाम से, उसके अंदर डेट ऑफ बर्थ मिसिंग है। आप देख रहे हैं वहाँ पे नल वैल्यू स्टोर हो चुकी है। और इसी तरह उसके नेक्स्ट जो रिकॉर्ड है 7 नंबर पे, वहाँ पे नेम मिस है, वहाँ पे नल वैल्यू स्टोर हो चुकी है। तो अब ये डाटा मैं SQL command की हेल्प से देखना चाहता हूँ कि कहाँ कहाँ पर नल वैल्यू है। तो देखिए, उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पहले मैं लिखूंगा select star from table name. तो हमारे टेबल का नेम है पर्सन्स। उसके बाद मैं यहाँ पे लगाऊंगा अपना वेयर क्लॉज।
और यहाँ पर पहले मैं अपने बर्थ डेट को चेक करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं कॉलम का नाम लिखूंगा बर्थ डेट और उसके बाद मेरे को अपना ऑपरेटर लगाना है is null. ये देखिए अब ये चेक करेगा कि कहाँ कहाँ पर बर्थ डेट जो है वो नल है। मैंने यहाँ पर थर्ड बटन पे क्लिक किया एग्जीक्यूट पे, और ये देखिए यहाँ पर हमारे पास एक डाटा आ चुका है जिसमें लिखा हुआ is null. बिल्कुल इसी तरीके से मैं अपना दूसरा कॉलम भी चेक कर सकता हूँ नेम नाम का। अब मैं इस कमांड की हेल्प से ये देखना चाहता हूँ कि कहाँ कहाँ पर स्टूडेंट का नेम मिस है और वहाँ पे नल वैल्यू स्टोर हो चुकी है। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास एक 7 ID आ चुका है जहाँ पर जो नेम है वहाँ पे नल वैल्यू स्टोर है, और नल का मतलब होता है कि कोई भी वैल्यू नहीं है वहाँ पे। बिल्कुल इसी तरह से हम यहाँ पे नॉट भी चेक कर सकते हैं, तो उसके लिए जस्ट मेरे को यहाँ पे इसके बाद लिखना है नॉट। अब ये मेरे को उन स्टूडेंट का नाम देगा जहाँ पे नल वैल्यू नहीं है। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास सारे रिकॉर्ड आ चुके हैं जहाँ पे नेम एग्जिस्ट कर रहा है। तो ये is null का बिल्कुल उल्टा हमारे को रिकॉर्ड रिटर्न करता है। तो ये थे हमारे नल वैल्यू को चेक करने वाले दो ऑपरेटर is null और is not null. हम नल वैल्यू को किसी और ऑपरेटर से चेक नहीं कर सकते, जैसे बिटवीन, लाइक जो हमने अपने पिछली वीडियोस में किए थे, या ग्रेटर देन, लेस देन, ऐसा कुछ लगा के चेक नहीं कर सकते। उसको चेक करने का सिर्फ यही एक सोल्यूशन है, is null और is not null.
Hope so आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.